Class tenth lifeprocess important long जो cbse में एनसीईआरटी से आते हैं और ये एनसीईआरटी भी है इसलिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। आइए देखते हैं। Why is nutrition necessity for an organism, state there, state three reason. Question ये कह रहा है न्यूट्रिशन जो है एक जीवों के लिए क्यों ज़रूरी होता है, तीन रीजंस बताइए। तो पहला रीजंस ये है, it help in the growth of new cell and repair of old ones, it is needed to develop resistance against disease, it provide energy for metabolic processes. कहता ये है न्यूट्रिशन इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये जो होता है नए सेल्स के ग्रोथ में मदद करता है और जो पुराने सेल्स टूट फूट गए हैं उनके रिपेयर में मदद करता है। ये जो है इसलिए भी ज़रूरी है ताकि बॉडी जो है रेजिस्टेंस का विकास कर सके, जिससे बीमारी से लड़ने में मदद मिले। तीसरा, हमारे बॉडी के अंदर बहुत सारे केमिकल प्रोसेस होते हैं, उन्हें मेटाबॉलिक प्रोसेस कहा जाता है और उनको करने के लिए एनर्जी चाहिए और वो एनर्जी हमें न्यूट्रिशन से मिलेगा। तो हमने तीन रीजन इसे बता दिया। अगले सवाल की तरफ हम अपने बढ़ते। अगला सवाल देखिए क्या कहता है। अगला सवाल ये कह रहा है क्या what is likely to happen if green plant disappear from earth, यानी यदि हरे पौधे जो है इस धरती पर से गायब हो जाए तब क्या होगा। तो देखिए, disappearance of green plant from earth would means a total disaster for the ecosystem. Disaster का मतलब होता है बर्बादी। अगर जो है ग्रीन प्लांट इस अर्थ से गायब हो जाए तो हमारा जो इकोसिस्टम होता है, जो लिविंग और नॉन लिविंग से बना हुआ है, पूरी तरीके से बर्बाद हो जाएगा। ग्रीन प्लांट जो होती है वो मेन सोर्स होती है एनर्जी का सारे ऑर्गेनिजम्स के लिए। सभी, सभी ऑर्गेनिज्म डायरेक्टली कहिए या इनडायरेक्टली कहिए, वह फूड के लिए अर्थ, फूड के लिए ग्रीन प्लांट पे डिपेंड होते हैं। यदि ग्रीन प्लांट गायब हो जाते हैं ना अर्थ से, तो सारा का सारा हर्बीवोरस मर जाएगा भूख की वजह से, और आगे भी कार्निवोरस भी मर जाएगा, और इससे क्या होगा, धरती पर जीवन ही विलुप्त हो जाएगा, धरती पर जीवन ही संभव नहीं हो पाएगा। हमारा, हमारा नेक्स्ट, हमारा नेक्स्ट सवाल है, in human alimentary canal name the site of complete digestion of various component of a food. यानी एलिमेंट्री कैनाल के किस भाग में कंप्लीट डाइजेशन होता है। तो ये कंप्लीट डाइजेशन जो होता है वह स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। तो लिखेंगे कंप्लीट डाइजेशन जो होता है various component of food takes place in the small intestine. ये cbse 2015, cbse 2012 में भी पूछा गया। अगला सवाल ये है, what are the final product obtain after the digestion of a carbohydrate and protein. जब कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन का डाइजेशन हो जाता है तो क्या फाइनली क्या ऑब्टेन होता है। तो देखिए कार्बोहाइड्रेट का एक, एक तरह का स्टार्च होता है, स्टार्च के टूटने पर ग्लूकोज बनता है, और प्रोटीन जो होता है टूटने पर क्या बनता है, अमीनो एसिड बनता है। तो फाइनल प्रोडक्ट जो होगा कार्बोहाइड्रेट का वो ग्लूकोज हो जाएगा और प्रोटीन का अमीनो एसिड होगा। अगला सवाल की तरफ बढ़ते, What do you mean by emulsification of fat? Emulsification का मतलब होता है फैट के बड़े-बड़े मॉलिक्यूल्स को छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स में तोड़ना। Large fat globules are broken down into a small uniformly distributed fat particles by the action of a bile juice. This is called emulsification of fat. यानी कहता है बड़े-बड़े जो फैट के ग्लोब्यूल्स होते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं, उन्हें तोड़ा जाता है बाइल जूस की मदद से, इसी को इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट कहा जाता है। अगला सवाल है, name the enzymes produced by the cell of our stomach in a small amount in order to digest butter fat in our food. कह रहा है उस एंजाइम का नाम बताइए जो हमारे स्टोमक के सेल्स के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है कम मात्रा में, ताकि फैट को डाइजेस्ट कर सके। तो वो एंजाइम्स होता है लाइपेज। लाइपेज वह फैट को डाइजेस्ट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है हमारे बॉडी में, और इसे कम मात्रा में जो होता है स्टोमक क्या करता है, रिलीज करता है। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं जो cbse ने 2011 में पूछा है। ये सवाल क्या कह रहा है, name any two parasitic plants and two parasitic animal. दो पैरासाइटिक प्लांट और दो पैरासाइटिक एनिमल का नाम बताइए। देखिए पैरासाइटिक ऑर्गेनिज्म वे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो अपना फूड जो है डेड सॉरी जो दूसरे बॉडी लिविंग बॉडी के शरीर के अंदर या लिविंग बॉडी के शरीर के ऊपर रख करके अपना फूड ऑब्टेन करते हैं। तो प्लांट की बात करते हैं तो कसकट्टा हो जाता है, जिसे अमरबेल भी कहा जाता है, येलो रैटल, ये पैरासाइटिक प्लांट होते हैं। पैरासाइटिक एनिमल की बात किया जाए तो टिक्स और टैप वर्म होता है। बढ़ते अपने नेक्स्ट सवाल की तरफ जो cbse 2014 में पूछा गया है। Name the glands present in the wall of the stomach that release secretion of for digestion of food. कह रहा है कि उस ग्लैंड का नाम बताइए जो कि एंजाइम रिलीज करता है फूड के डाइजेशन के लिए। Write three component of the secretion, निकलने वाले एंजाइम्स का तीन कंपोनेंट का नाम बताना है जो स्टोमैक से निकलता है और ये ग्लैंड से निकलता है। तो देखिए गैस्ट्रिक ग्लैंड पाया जाता है हमारे स्टोमैक के दीवालों में, इससे कई सारे सिक्रीशन निकलते हैं जो फूड के डाइजेशन में मदद करता है। तीन कंपोनेंट पूछा गया था तो उसमें बोल सकते हो म्यूकस, हाइड्रोक्लोरिक एसिड और पेप्सिनोजेन, जिसे पेप्सिन भी सिंपल भाषा में कहा जाता है। अगला सवाल है, in an experiment saliva is added to test tube containing pieces of bread powder, what will be the result. कह रहा है कि एक एक्सपेरिमेंट में सलीवा डाला जा रहा है ट्यूब में जिसमें ब्रेड का टुकड़ा है, ब्रेड का टुकड़ा एक टेस्ट ट्यूब में, उसमें सलीवा डाला जा रहा है, तो रिजल्ट क्या होगा। तो देखिए सलीवा जो है वह उसमें मौजूद होता है सैलिवरी एमाइलेज एंजाइम। ये क्या करता है, आपको जो ब्रेड में कार्बोहाइड्रेट होगा उसको सिंपल सिंपल शुगर ग्लूकोज में तोड़ देगा। अगला सवाल है, name the enzymes which initiate protein digestion, यानी उस एंजाइम का नाम बताइए जो प्रोटीन के डाइजेशन की शुरुआत करता है।
तो वो होता है पेप्सिन। पेप्सिन क्या करता है, प्रोटीन के डाइजेशन जो होता है स्टोमैक में, उसकी शुरुआत चालू कर देता है। How are the lungs alveoli designed to in human beings to maximize the area for the exchange of gases? यानी लंग्स के अंदर जो पाउच लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे एल्वियोलाई कहते हैं, और गैस का आदान प्रदान एल्वियोलाई में ही होता है। तो क्या क्वेश्चन ये पूछा गया है एल्वियोलाई कैसे सरफेस एरिया को बढ़ा देता है ताकि गैस का आदान प्रदान अच्छा से हो सके। In lungs balloon like structure called alveoli are present that provide maximum surface area for the exchange of gases. कहता लंग्स में बैलून के जैसा स्ट्रक्चर होता है जिसे एल्वियोलाई कहा जाता है, और ये क्या करता है, सरफेस एरिया बढ़ा देता है ताकि गैस का आदान प्रदान हो सके। The alveoli have a very thin wall and contain a extensive network of blood vessels to facilitate the exchange of gases. कहता है एल्वियोलाई के पास क्या होता है, बहुत ही पतले पतले वाल होते हैं और इसमें बहुत सारा ब्लड वेसल्स होता है ताकि गैस का आदान प्रदान में सुविधा हो।